शेहर कारी स्कूलों में टीचर्ज और प्रिंसिपल की तानाशाही किस प्रकार हावी है इसका ज्वलंद उधारन गर्मेंट हाई स्कूल सेक्टर 30 में देखने को मिला जब यहां की प्रिंसिपल ने अपनी तानाशाही दिखाते हुए 6 महीने से रेगुलर पढ़ रहे 5 वी क्लास के दो बच्चों को 25 जनवरे को स्कूल से यह कहकर बाहर निकाल दिया कि तुम्हारा एडमेशन ही नहीं हुआ कि इस बच्चे मेरी नॉलिज में यह बच्चा नहीं है बिलकुल भी या ना टीचर ने किसी ने मेरी नॉलिज में यह बात नहीं बताई कि यह बच्चा क्लास में बैठ रहा है के नहीं जिसको लेकर वीरवार को छातरों के परीजनों ने शहर के कॉंग्रेसी नेताओं के साथ स्कूल के सामने जम कर धना प्रदर्शिन किया सोचना मिलने पर डियो रामकुमार मौके पर पहुंचे और मामले की गंभीरता को देखते हुए प्रिंसिबल को निलमवित कर दिया गौर तलब है कि दीपक और हितेश 27 जुलाई 2012 से गर्मेंट हाइ स्कूल सेक्टर 30 में रेगुलर पढ़ रहे थे लेकिन स्कूल प्रबंधन ने चातरों को एडमीशन नहीं दिया 25 जनवरी 2013 को प्रिंसिबल सतीश ककर ने अचानक दोनों बच्चों को यह कहते हुए स्कूल से बाहर निकाल दिया कि तुम्हारा एडमीशन नहीं हुआ है इस पर दीपक के पिता अलाज सजी बिले के इन सीपल ने मिले के इन सीपल ने मैदुरा दिया जिसके बाद बच्चों के परिसरों ने सूट परिसर के समझ इखिलाब कर प्रदशन किया व्यूरोपो टुदेश